अंग्रेजी बोले में 95% लोग यही वर्ट्स पर्योग करते हैं, जैसे लब टू बहुत पसंद है, एम टू बी बनने वाला हूं, ओ टू एहसान मंद हूं, विलिंग टू चाहा रहा है, इसे कई सरे वर्ट्स हैं जो इस पोकें इंग्लिस में, people use most of the times. If you want to learn English speaking, you can watch this video till the end, and you will learn many things in this video. Use of kin to, kin to का मतलब है, उत्सूखो, उत्सूखो के लिए आप और भी words पर्योग कर सकते हैं, जैसे क्या पर्योग कर सकते हैं? excited to आप परियोग कर सकते हैं eager to इस तरिके से जहाँ पर भी आप उत्सुख है जहाँ पर कि आप excited है वहाँ पर आप तीनों words में से किसी को परियोग कर सकते हैं example structure काफी असान है subject plus age mr plus kin to plus v1 plus subject kin to के जगह पर आप दोनों में से और कोई भी परियोग कर सकते हैं example है वो अंग्रेजी बोलने में उत्सुख है अंग्रेजी बोलने के लिए उत्सुख है he is keen to speak English he is excited to speak English siyam उससे मिलने के लिए उत्सुख है siyam is keen to meet him तो इसी तरह के साब sentences कई साड़े बना सकते हैं at least you can make 10 sentences on one topic then after you can speak English fluently because you will have many sentences on one topic O2 O2 का मतलब है एहसान मंद हो यसे किसी ने आपका मदद कर दिया किसी ने एहसान कर दिया वह पर आप कैसे अंग्रेजी में बोलेंगे उसके लिए आप बहुत से easy sentence होगा subject O2 plus object हो जाएगा इससे मैं रवी का एहसान मंद हो क्योंकि उसने मेरा सही समय पर मदद किया sentence सुनाते हैं I owe to रवी because he helped me on right time तुम उन सभी का एहसान मंद हो you owe to all of them तो इसी तरगे से आप sentence सुनाते हैं कई सरे sentence सुना सकते हैं बहुत ही असाने से got to got to का मतलब है कोई काम करना होगा got to को आप sort में गोटा भी बोलते हैं तो आप दोनों तरगे से परियोग कर सकते हैं no doubt subject plus got to plus we won plus subject जैसे मुझे उससे मिलना होगा I got to meet him इन सभी sentences का परियोग spoken English में most of the times people परियोग करते हैं तो अगर आप साते अंग्रेशी में इन सभी सब्दों का परियोग करना असानी सैप कर सकते हैं कोई काम करना होगा इसके लिए और भी अलग words है लेकिन got to का परियोग ज्यादा तर करेंगे तो बहतर होगा तुम्हें खाना पकाना होगा you got to cook food इससे अगर मैं अंग्रेशी में दुसरे तरह के से बदाओ तो sentence हो जा गया आपर you will have to you will have to cook food इससे आप दुसरे तरह के से sentence बोल सकते हैं लेकिन आप इस तरह के से got to का परियोग करेंगे तो कुछ इस तरह के से होगा love to that means बहुत पसंद है तो इस तरह के साब बोलता है subject love to plus v1 plus subject होगा मुझे अंग्रेजी में बात करना बहुत पसंद है तो sentence बोल सकते हैं I love to talk in English रवी को कार्ड सलाना बहुत पसंद है रवी loves to drive a car जो कोई काम करना आपको बहुत पसंद है उससे आप love to से बना सकते हैं this is very easy to use in English speaking begin to begin to का मतलब होता है लगता है कोई काम करने लगना इस तरह के से subject plus begin to plus v1 plus object होगा मैं अंग्रेजी बोलने लगता हूँ मैं अंग्रेजी बोलने लगता हूँ तो इससे आप अंग्रेजी में बोलेंगे I begin to speak English रमेस गाली देने लगता है रमेस begins to abuse तो इस तरह के से बोलता हूँ मतलब कोई काम होता हूँ उसके बाद आप कोई काम करता है have to मतलब कोई काम करना पड़ता है कोई काम करना पड़ता है मजबूरिवस you have to understand the condition why you are using sentence if you know this that means you can understand easily and make sentence on the right time subject plus have to plus we even play subject होगा जो की compulsion दिखाने के लिए करते है यसे मुझे रोज बजार जाना पड़ता है that is not my wish that is not my you can say कि हमारा इच्छा नहीं है रोज जाना लेकिन मजबूरी है मजबूरी वस जाना पड़ता है तो आप कर सकते है I have to go to market to Delhi इस तरह के से तुम्हें दूप में काम करना पड़ता है you have to work in the sunlight तो इससे आप sentences बोल सकते है जो कोई काम आप मजबूरी वस करते है उन सभी sentence को आप मातर एक word से लिख सकते है एक word से आप बोल सकते है able to that means कोई काम करने में समर्थ है योग्य है इस तरह के से बोल सकते है subject plus EJMR plus able to plus anyone plus subject होगा जैसे मैं English बात करने में समर्थ हूँ योग्य हूँ जहमता है इस तरह के से I am able to talk in English कितना असान है I am able to talk in English करने में समर्थ हो बात करने में पहार पर चढ़ने में समर्थ है कितना असाने संटेंश इस तरह के साब कही सब्सक्राइब बात करेंगे कि स्क्राइब कर सकते हैं कि आप कोई काम कर सकते हैं ए या डाक्टर बनने वाला हूं इंजनियर बनने वाला हूं सिंगर बनने वाला हूं कुछ भी आप बोल सकते हैं सब्जक्ट प्लाइस एजमाड प्लाइस टूबी प्लाइस अधर वर्ड होगा डाट मेंस यू कन से अब्जक्ट रमेस डॉक्टर बनने वाला है रमेस इज टूबी आ डॉक्टर तुम लोग गायक बनने वाले हो यू आर टूबी आर सिंगर तो यस तरह से डॉक्य शड्र झाफ शन्टेंस्थज्जंट स मनाते हैं कोई चीज़ बनने वाले हैं उससे इन सभी वर्ट्स का परियुक करकर रहें बोल सकते यह लबडेटौ जिट किअगों को किकेट खेलना बहुत पसंद थांको हम लोगों को गेम खेलना बहुत प्रसंद था वि लब्ड टो प्ले दा गेम अगर आप तू नहीं लगाते हैं तो लब्ड के साथ सीधा वी फोर आज जाएगा इसे कि अमन लब्ड प्लेंग करकेच वि लब्ड प्लेंग दा गेम इस तरह किसे बोलते हैं विलिंग टू दाट मेंस कोई काम करना चाहा रहा है इच्छा है वीस है वहां पराप्रियो करते हैं सब्जक्ट इजे मार प्लेस विलिंग टू प्लेस वीवन प्लेस अब्जक्ट होगा जैसे मैं अंग्रेजी बोलना चाहा रहा हूं तो संटेंस होगा आई आम विलिंग तो बहुत असान संटेंस है इस तरह के से अगर आप 10 संटेंस का प्रैक्टेस कर लेते हैं दाट मेंस यू कने स्पीक इंग्लेस ऑन दे स्पॉर्ट वेनवर यू टॉक इन इंग्लेस वे लोग काम करने जा रहा हूं जिसे मैं मैंच खिलने जा रहा हूं वे लोग काम करने जा रहे हैं वहाँ पर आप इस तरह के से बोल सकते हैं wish to that means कोई काम करने की इच्छा है वहाँ पर परियोग करते हैं subject to wish to plus even plus object होगा मेरा मिठाई खाने की इच्छा है I wish to eat sweets हम लोगों को घुमने की इच्छा है या हम लोगों का घुमने की इच्छा है we wish to walk इस तरके सा परियोग कर सकते हैं dare to that means कोई काम करने की हिम्मत है वहापरा परियोग करते हैं subject dare to plus even plus subject होगा हिम्मत है सहास है तुम्हें पहाड पर चड़ने की हिम्मत है you dare to climb on the mountain रवी को उससे पिटने की हिम्मत है सहास है that means वो रवी उससे पिट सकता है रवी dares to beat him dare way one है और sentence present in depth यहाँ पर way five लग जाएगा about to about to का मतलब है कोई काम करने ही वाला हूं मतलब की कोई काम के होने की संभावना बहुत जल्द है तो संदेंस बोलता है इस पिगाड से इसे मैं स्टेशन पहुचने ही वाला हूं I am about to reach the station रवी कार खरेदने ही वाला है रवी इस अबाव टू बाया कार so guys thanks for watching that's all for today